संभल में मस्जिद विवाद को लेकर पूरे इलाके में तनाव फैला हुआ है। पिछले दिनों संभल में हुई हिंसा के दौरान कई लोगों की मौत हो गई थी, जबकि भारी संख्या में आम जनता के साथ साथ कई पुलिसकर्मी भी घायल हुए थे। वहीं प्रदेश में भाजपा की योगी सरकार को घेरा जा रहा है। मामले पर लगातार सियासत जारी है और विपक्ष भाजपा को घेरने का कोई मौका नहीं छोड़ रहा है। इन सबके बीच समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष और यूपी के पूर्व सीएम अखिलेश यादव के निर्देश पर सपा का 15 सदस्यीय प्रतिनिधिमंडल संभल का दौरा करने वाला है। सपा का ये प्रतिनिधिमंडल 24 नवंबर को अदालत के आदेश के बाद जामा मस्जिद के सर्वेक्षण के दौरान हुई हिंसा के संबंध में जानकारी जुटाने संभल जाने का प्रयास कर रहा है। संभल में एक साथ पांच से अधिक लोगों के इकट्ठा होने, किसी भी जुलूस या प्रदर्शन पर रोक है। हालांकि प्रतिनिधिमंडल में शामिल सपा नेताओं को प्रशासन द्वारा उनके घरों और गृह जनपदों में ही रोकने का प्रयास किया जा रहा है। उत्तर प्रदेश विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष Mata Prasad Pandey के लखनऊ स्थित आवास के बाहर पुलिस फोर्स तैनात है। संभल के जिलाधिकारी ने Mata Prasad Pandey को जिले में भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता की धारा एक के तहत निषेधाज्ञा लागू होने का संदेश भेजा था और उनसे यहां नहीं आने का आग्रह किया था।
अभी आपको डीएम के यहाँ से एक कोई मैसेज भी आया था।
देखिए, ये मैसेज देते रहते, लिखित तो कुछ देते नहीं है, खाली टेलीफोन से बात करते हैं।
लेकिन मैसेज तो भेजा, वो कह रहे हैं कि वहां पे शांति व्यवस्था की वजह से
नहीं, लेकिन हमको कुछ ये सब उनको हमको एक नोटिस देनी चाहिए नियमानुसार कि साहब हमारे यहाँ ये स्थिति, आप नहीं जा सकते। तो लिखित नोटिस तो कुछ दिया नहीं इन्होंने, केवल आ, पुलिस लगा दी। इनको लिखित नोटिस देना चाहिए हमको।
पहले तीन दिन के लिए आपको मना किया गया, उसके बाद अब जो आपके पास कल लेटर आया है उसमें इकतीस दिसंबर तक का जिक्र है कि वहां पे धारा बीएनएस के एक सौ तिरसठ लागू है, जिसकी वजह
आप मुझे ये बता दो, न्याय आयोग जा रहा है, अब ये प्रेस के लोग वहाँ जा रहे हैं, उनके जाने से नहीं कोई खतरा पैदा हो रहा है। अगर हम चले जाएंगे तो वहाँ अशांति पैदा हो जाएगी। ये सरकार जानबूझकर अपने सारे कार्यों पर पर्दा डालने के लिए हम लोगों को रोक रही है।
एक आखिरी सवाल, वहां के डिविजनल कमिश्नर ने भी आपके बयान पर रिप्लाई दिया और उन्होंने कहा कि जो भी इस तरह के संवैधानिक पद पे लोग हैं उनको अपनी चीजों को देखना चाहिए और कोई भी यथास्थिति ना पैदा हो, इस मतलब कोई भी लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति ना पैदा होनी चाहिए।
देखिए, अब वो कमिश्नर जो हैं उधारू कमिश्नर हैं, यहाँ के तो हैं नहीं, उधार पर आए हैं, तो उनकी कोई जिम्मेदारी उतनी नहीं है हमारे प्रदेश के लिए जितने यहाँ के कमिश्नर की होगी। वो क्या कह रहे हैं, उनसे कुछ बात करने का अवसर।
सपा के 15 सदस्यीय प्रतिनिधिमंडल में विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष Mata Prasad Pandey, विधान परिषद में नेता प्रतिपक्ष लाल बिहारी यादव, सपा प्रदेश अध्यक्ष श्याम लाल पाल, मुजफ्फरनगर के सांसद हरेंद्र मलिक, मुरादाबाद की सांसद रुचि वीरा, कैराना सांसद इकरा हसन, संभल सांसद जियाउर रहमान बर्क और आंवला सांसद नीरज मौर्य, विधायक कमाल अख्तर, रविदास मेहरोत्रा, नवाब इकबाल महमूद, और पिंकी सिंह यादव, सपा के संभल जिलाध्यक्ष असगर अली अंसारी, मुरादाबाद जिलाध्यक्ष जयवीर सिंह यादव और बरेली जिलाध्यक्ष शिवचरण कश्यप शामिल हैं।
भारी पुलिस लगा दी गई है, लेकिन हम लोग बहुत पहले ही सुबह घर से निकल चुके थे और समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष मन अखिलेश यादव जी घर पर गए थे और उनसे मिल करके
कैसे जाएंगे? अभी तो पुलिस ने यहाँ पे भी रोक रखा है, कह रहे हैं वहां जाने का वो नहीं है, वहां धारा एक सौ तिरसठ लागू है।
हम लोग ये कहते हैं कि वहां पर जो पांच लोगों की हत्या हुई है उनके परिवार के लोग बहुत दुखी हैं। हम लोग उनसे मिल करके उनको संतावना देंगे। जो लोग घायल हुए हैं उन लोगों को मिलेंगे और हमारा उद्देश्य वहां पर शांति अमन कायम करना है। और जिन जो अधिकारी जिम्मेदार हैं वहां के डीएम और एसएसपी उनको हटाया जाए और हाई कोर्ट के वर्तमान किसी न्यायाधीश से जांच कराई जाए।
वहां पे जुडिशियल जुडिशियल इंक्वायरी बिठा दी है सरकार ने।
देखिए, हम लोग ये मांग कर रहे हैं कि किसी हाई कोर्ट के वर्तमान न्यायाधीश से जांच कराई जाए, क्योंकि उसमें डीएम खुद दोषी हैं। जब डीएम दोषी हैं तो उसका एसीएम या मजिस्ट्रेट क्या जांच करेगा?
नहीं नहीं उस।
शाही जामा मस्जिद सर्वेक्षण को लेकर 24 नवंबर को पथराव की घटना के बाद यूपी के संभल में सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए हैं। चप्पे चप्पे पर पुलिस, पीएसी और आरएएफ के जवानों की तैनाती की गई है। सुप्रीम कोर्ट ने कल संभल ट्रायल कोर्ट को शाही जामा मस्जिद के खिलाफ मुकदमे में आगे नहीं बढ़ने का निर्देश दिया था और मस्जिद कमेटी को अपनी याचिका के साथ इलाहाबाद उच्च न्यायालय का रुख करने को कहा था। मस्जिद कमेटी ने सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर कर सर्वे के आदेश को रद्द करने की मांग की थी। बता दें कि सपा नेताओं की योजना पीड़ितों से मुलाकात कर एक रिपोर्ट तैयार करने और उसे अपने अध्यक्ष अखिलेश यादव को सौंपने की है। वहीं सपा नेताओं के संभल दौरे पर मुरादाबाद के कमिश्नर आंजनेय कुमार सिंह ने कहा कि जिले में निषेधाज्ञा लागू है, यहां अभी कोई नहीं जा सकता। संभल में शांति स्थापित कर ली गई है और इस तरह के राजनीतिक दौरे फिर से अस्थिरता का कारण बन सकते हैं। आपको बता दें कि संभल में 24 नवंबर की हिंसा ने देश की राजनीति को गरमा दिया है। एक तरफ उग्र भीड़ पर हिंसा, पथराव और आगजनी करने का आरोप है, तो वहीं दूसरी तरफ पुलिस प्रशासन की भूमिका पर भी सवाल उठाए जा रहे हैं। इस हिंसा में गोली लगने से चार लोगों की मौत हुई थी और 20 से अधिक पुलिसकर्मी घायल हुए थे। इस हिंसा के सही कारणों का पता लगाने और इसमें संलिप्त लोगों की पहचान करने के लिए यूपी सरकार ने न्यायिक आयोग का गठन किया है। Video desk Amar Ujala dot com.
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।